अभी हाल ही में आप लोगों ने देखा होगा कि मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा मध्य प्रदेश की जो महिलाएं हैं, मध्य प्रदेश की जो मूल निवासी महिलाएं हैं, उनके लिए एक योजना लाई गई है जिसका नाम है ladli bahna yojana. और मुझे लगता है अगर आप लोग किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तब आप लोगों को इसके बारे में मालूम होना चाहिए, और अगर आप मध्य प्रदेश के निवासी हैं तब भी आपको इसके बारे में मालूम होना चाहिए। और आसपास जो आप देखिए 23 साल से 60 साल के बीच की जो महिलाएं हैं उनको जरूर आप लोग बताइए और कोशिश करिएगा कि उनका फॉर्म भी भरवा जाए। और मुझे लगता है कि पढ़े लिखे होने का यही एक तरह से आप देखिए कि समझदारी होती है कि अगर किसी योजना के बारे में आपको मालूम है तो उसका, उसके बारे में लोगों को बता पाएं आप लोग। एक बार आप लोग मध्य प्रदेश को देख लीजिए, उसके बाद इस योजना के बारे में बात करते हैं। और इस योजना का लाभ लेने के लिए ज़्यादा कोई भारी भरकम आपको डॉक्यूमेंट यानी कि कागज नहीं चाहिए होंगे। आधार कार्ड है, समक गाइड की, Bank खाता है आपके पास, आप लोग इसका फायदा उठा सकते हैं। और आपको मालूम होगा मध्य प्रदेश की बात करें तो देखिए हमारा प्यारा भारत है, ये मध्य प्रदेश आपको देखने को मिलेगा। भोपाल इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था और इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और छत्तीसगढ़ 5 राज्यों से लगती है। और आपको मालूम होगा कि 1 नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था। और जब तक मध्य प्रदेश का हिस्सा था छत्तीसगढ़, क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य मध्य प्रदेश हुआ करता था भारत में। लेकिन छत्तीसगढ़ के अलग होने के बाद राजस्थान पहले पर है, मध्य प्रदेश का नंबर दूसरे पर है। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल आप देखें तो 3,08,245 वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है। यहाँ विधानसभा में 230 सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 29 सीटें आपको देखने को मिलेगी। वर्तमान में यहाँ के राज्यपाल मंगू भाई सी पटेल हैं और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार है। और बीजेपी की बात करते हैं तो 1980 में इसकी स्थापना हुई थी। पहले इसके अध्यक्ष राष्ट्रीय अटल बिहारी वाजपेयी थे और अभी 2023 में ही चुनाव है यहाँ विधानसभा के। तो कहते हैं कि विधानसभा को चुनाव को ध्यान में रखते हुए ये योजना लाई गई है कि महिलाओं के वोट जिससे लिए जा सकें। और आपके मन में एक सवाल और आता होगा कि ये चुनाव करवाता कौन है? विधानसभा, विधान परिषद, राज्यसभा, लोकसभा, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति। इनके लिए आप देखते हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया होता है, भारतीय निर्वाचन आयोग, एक संवैधानिक संस्था है, यानी कि संविधान के किसी अनुच्छेद में उस संस्था का उल्लेख किया गया है, उसकी स्थापना की बात कही है, तो उसी को आप लोग संवैधानिक संस्था कहते हैं। तो आर्टिकल 324 को, अनुच्छेद 324 को अगर आप लोग पढ़ें तो इसकी स्थापना की बात की गई है चुनाव आयोग की। और 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी। नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा।
सुकुमार सेन पहले मुख्य चुनाव आयुक्त थे। और जो आपके स्थानीय चुनाव होते हैं ना, सरपंच, प्रधान, पंचायत, नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम, इनके लिए हर राज्य में चुनाव आयोग होता है। मध्य प्रदेश में आप देखते होंगे कि मध्य प्रदेश निर्वाचन आयोग होता है, वही इसकी देखभाल करता है। अगर हम लोग इस योजना की बात करें तो आप देखेंगे कि ये मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने 28 जनवरी 2023 को ladli bahna yojana की घोषणा की थी। ये डेट आप लोग याद रखिएगा। और जिसकी औपचारिक शुरुआत बीते 4 मार्च को हो गई थी। और बता दें कि राज्य सरकार की लाडली लक्ष्मी योजना के तहत ladli bahna yojana को चलाया जा रहा है। और इसमें आप देखेंगे कि इस स्कीम के तहत हर महीने की 10 तारीख को राज्य की पात्र बहनों, प्रदेश की मूल निवासी जिनकी आयु यानी कि जिसकी जिनकी उम्र 23 से 60 वर्ष है, उनके खाते में 1000 रुपये ट्रांसफर किए जाएंगे। और राज्य सरकार ने इस योजना के पहले के पहले साल के लिए 8000 करोड़ का प्रावधान किया है बजट में। और योजना का उद्देश्य आर्थिक रूप से कमजोर महिलाओं को सशक्त बनाना है। और योजना का लाभ मिलने के बाद महिलाओं को विभिन्न क्षेत्रों में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। और इस योजना की पात्रता की करें तो इसके अंतर्गत पात्र महिलाओं के लिए 3 कैटेगरी तय की गई है। पहली कैटेगरी में उन महिलाओं को लाभ मिलेगा जो आर्थिक रूप से कमजोर हैं। दूसरी में आप देखेंगे जिनके पास 5 एकड़ या उससे कम जमीन है उन्हें इसका फायदा मिलेगा। तीसरी कैटेगरी के अंतर्गत ऐसे लाभार्थी शामिल होंगे जिनकी सालाना आय 2.5 लाख रुपए, 2,50,000 रुपए या उससे कम है। इसके अलावा इसका लाभ मध्य प्रदेश की महिलाओं महिलाएं ही उठा सकती हैं। मध्य प्रदेश के मूल निवासियों को फायदा मिलेगा इसका। और साथ ही अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग और सामान्य वर्ग की सभी गरीब महिलाएं इस योजना का फायदा उठा सकती हैं, आवेदन कर सकती हैं। और इस योजना का लाभ लेने के लिए बहनों को किसी प्रकार के आय प्रमाण पत्र की जरूरत नहीं पड़ेगी। और हालांकि टैक्स पेयर फैमिली की महिलाओं को इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा जो टैक्स देते हैं। केंद्र और राज्य सरकार के कर्मचारी कर्मचारी परिवार की महिलाओं को भी इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा, तो गरीब महिलाओं को एक तरह से मिलेगा। और सरकार की अगर हम लोग बात माने तो सरकार के मुताबिक प्रत्येक गांव और बाढ़ में अधिकारियों की टीम विजिट करेगी। वहीं से पात्र महिलाओं को स्कीम का आवेदन फॉर्म भरना होगा और रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया मार्च अप्रैल में पूरी की जाएगी। और इसके बाद 10 जून से बहनों के खाते में पैसे आने शुरू हो जाएंगे, 10 जून से। तो मुझे लगता है कि इतनी जानकारी इसके बारे में काफ़ी है और इसका आसपास रहने वाली महिलाओं को जरूर बताइए आप लोग, जिससे फायदा उठा सकें। अब चुनाव में ही सही, चुनाव के उद्देश्य से ही सही, कम से कम फायदा मिले वही अच्छी बात है।